नमस्कार दोस्तों, welcome to study IQ. My name is Chand Kuba and आज की अपनी इस वीडियो में हम देखेंगे Constitution से जुड़े हुए कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि ऑलरेडी कई सारी जुडिशियल सर्विसेज एग्जामिनेशंस में आ चुके हैं। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों सिर्फ judiciary के लिए ही नहीं बल्कि UPSC के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। So let's begin with the questions, लेकिन उनसे पहले भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि अगर आप इन क्वेश्चंस की पीपीटीज डाउनलोड करना चाहें या फिर लीगल क्विजेस में पार्टिसिपेट करना चाहें तो टेलीग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही में उन स्टूडेंट्स के लिए भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मध्य प्रदेश जुडिशियल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, अगले महीने exam है, studyIQ आपके लिए लेकर आ चुका है एक बहुत ही बढ़िया Test Series जो कि काफ़ी इंटीग्रेटेड Test Series बनाई गई है, जिसमें सेवन टेस्ट्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं केवल फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। इनमें एक्सप्लेनेशंस के साथ साथ प्रॉपर टेस्ट बनाए गए हैं 150 क्वेश्चंस ईच टेस्ट के साथ। सो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं एंड देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कहता है। कहता है जी, the structural part of the constitution of India is to large extent derived from A government of India act 1919, B government of India act 1935, C Pitt's act nineteen seventeen eighty four and D Indian independence act of 1947। देखिए दोस्तों, 1950 में हमें हमारा संविधान मिलता है, हमने अडॉप्ट किया, हमने लागू किया। अब ये जो संविधान है ये 1946 से ही इसको बनाने का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है, हम सब देखते हैं। अब ये जो संविधान बनाया गया था इसमें मल्टीपल सोर्सेज से इंस्पिरेशन लेकर हमने अपना Constitution बनाया था। हमें देखने को मिलता है कि कई सारे जो यहाँ पर जो अकेडमिक्स हैं, अकेडमिशियंस हैं, वो यहाँ पर हमारे संविधान को कहते हैं जी it is a bag of borrowings, but ये भी कहना गलत होगा। हमें यहाँ पर जो सबसे बड़ा सोर्स देखने को मिलता है जो हमारे Constitution का है वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। बेसिकली ये हमारा जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे Constitution का, जहाँ पर हमने मैक्सिमम जो चीज़ें हैं वो सबसे ज़्यादा अगर कहीं से चीज़ें उठाई हैं तो इसी एक्ट से उठाई हैं। इसके अलावा हमने देखने को मिलता है कि भाई, अ, इसके अलावा हमने अलग-अलग जो कंट्रीज़ को रेफ़र किया है वो कौन सी कौन सी कंट्रीज़ थी, इसमें कई सारी कंट्रीज़ आ जाती हैं, जैसे यूके आ गया, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमने वहाँ से लिया, यूएस आ गया, देन, अ, ऑस्ट्रेलिया आ गया, कनाडा आ गया। सो अलग-अलग कंट्री से अलग-अलग हमने इंस्पिरेशन लेकर ये Constitution जो है बनाया। But again please understand one thing कि उन सभी फीचर्स को हमने इंडिया के हिसाब से ढाल कर उन्हें इंडिया में लागू किया, that is also a fact. आगे बढ़ते हैं, कहता है जी the constitution of India describes India as A quasi federal, B union of states, C federation of states and union territories and D partly union, partly unitary and partly federal. देखिए हमारे Constitution के जो आर्टिकल 1 है वहां हमें बताया गया है India that is Bharat shall be. अब वहां पर क्या आता है, वहां पर जो करेक्ट आंसर है a union of states, right. So यहां पर आर्टिकल 1 में यहां पर बताया गया है, क्या कहता है द इंडिया नेम, अ, यहां पर क्या कहता है द constitution of India का आर्टिकल 1 कहता है जी name and territory of, uh, union of India क्या है, that is Bharat shall be a union of states. यहाँ पे name and territory of union है, ये इसका क्लॉज वन है, कहता है जी India that is Bharat shall be a union of states. अब ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो है जो क्वेश्चन भी बनता है वो यहाँ पर आपको कंफ्यूज कर सकता है। पहली बात तो इस आर्टिकल में भारत या फिर इंडिया दो नाम हमारे देश के बताए गए। दूसरी बात ये कि यूनियन ऑफ स्टेट्स बताया गया इसको। अब क्वेश्चन ये आएगा कि क्या India that is union of states या क्या यूनियन में स्टेट्स के साथ साथ जो बाकी की जो हमारी यूटीज हैं वो भी आ जाती हैं, तो वो हमें यहाँ पर देखने की ज़रूरत है कि यूनियन जो शब्द है इसमें सिर्फ स्टेट्स आता है। The states and the territories thereof shall be specified in the first schedule. The territory of India shall comprise. अब यहाँ पर जो है ना ये एक नया क्वेश्चन बनता है, the territory of India shall comprise. अब टेरिटरी ऑफ इंडिया में क्या क्या आएगा वो देखने की जरूरत है। टेरिटरी ऑफ इंडिया में स्टेट्स भी आ जाएंगी, टेरिटरी ऑफ इंडिया में स्टेट्स के साथ साथ यूटीज भी आ जाएंगी यानी यूनियन टेरिटरीज भी आ जाएंगी, एंड अगर हम कोई, कोई न्यू एक्वायर करते हैं टेरिटरी वो भी आ जाएगी। Territory of India is a wider term, ये टेरिटरी ऑफ इंडिया है और यूनियन ऑफ इंडिया जो है वो एक स्मॉलर टर्म है in comparison to territory of India. So ये चीज को ध्यान में रख के चलें, जब भी टेरिटरी ऑफ इंडिया पूछा जाए तो उसमें ये तीनों चीजें आ गई, लेकिन जब भी, अ, यूनियन पूछा जाए तो उसमें सिर्फ स्टेट्स ही आता है। ये भी एक क्वेश्चन बनता है। Next is the provision of preventive detention is mentioned in. अब ये प्रिवेंटिव डिटेंशन की जो प्रोविजंस हैं ये किस में मेंशन्ड हैं और क्या उसमें कहा गया है वो हमसे पूछा गया है। बेसिकली कहा गया कि, अ, किस में मेंशन है, A article 20, B 22, C 23 and D 24। इनमें से बताना है भाई किस में मेंशन्ड है प्रिवेंटिव डिटेंशन की जो भी प्रोविजंस हैं। देखिए भाई प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉज भारत में हैं, जैसे UAPA unlawful activities preventive detention act जो है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। अब क्या सरकार को अनलिमिटेड पावर मिली हुई है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन के नाम पे वो हमारे फंडामेंटल राइट्स को जैसे मर्जी तोड़े मरोड़े, या फिर फंडामेंटल राइट्स को हनन ना हो, उनका हनन ना हो, ऐसा रोकने के लिए कोई इनमें से आर्टिकल कोई प्रोविजन देता है? तो आंसर इज आर्टिकल 22। आर्टिकल 22 में सरकार के ऊपर यहाँ पर लगाम लगाने की कोशिश की गई है कि वो अनलिमिटेड यूज नहीं कर सकती है प्रिवेंटिव डिटेंशन का। इनफैक्ट वो हमारी जो लिबर्टी है वो किस तरह से हमसे छीन सकती है उसको यहाँ पर रेगुलेट करने की कोशिश की गई है आर्टिकल 22 में। आर्टिकल 22 है जी protection against arrest and detention in certain cases. इसका क्लॉज 1 तो जो है कहता है जी no person who is arrested shall be detained in the custody without being informed as soon as may be of the ground of for such arrest, right. So इसमें पहले जो आर्टिकल का, आर्टिकल 22 का जो पहला क्लॉज है उसमें तो स्पष्ट कर दिया गया कि जब भी आप किसी को अरेस्ट कर रहे हो 24 घंटे के अंदर अंदर उसे पहले तो मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है और उसे ग्राउंड्स का बताना है कि भाई किस ग्राउंड पे आपको हमने अरेस्ट किया है, ये बात कही गई। दूसरा जो इसका क्लॉज है ना, वो यहाँ पर क्या कहता है, कहता है जी every person who is arrested and detained shall be produced before. अब ये नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट की हमने जो बात की, कहता है जी nothing in clause 1 and 2 shall apply to any person for the time being in an enemy alien और to any person who is arrested और detained under any law providing for preventive detention. Preventive detention के लिए यहाँ पर कहा गया कि भाई ये जो दो क्लॉजेज में लागू हुआ है, कहा गया वो तो उसके ऊपर लागू नहीं होगा। प्रिवेंटिव डिटेंशन में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। कैसे डिफरेंस इस तरह से आ जाता है कि जहाँ पर तो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में आ, किसी को अरेस्ट किया जाता है, मान लीजिए किसी के ऊपर आरोप लगा और उसे अरेस्ट किया गया, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में क्या होगा कि उसको आपने अरेस्ट करते ही बताना है कि भाई आपके ऊपर क्या आरोप है, हम क्यों आपको अरेस्ट कर रहे हैं, अरेस्ट वारंट है तो वारंट पेश करो, नहीं है कॉग्निजेबल ऑफेंस का कोई दोषी है तो उसे अरेस्ट कर लो, बताओ क्यों अरेस्ट कर रहे हो। अरेस्ट करने के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर आपको उसको नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट के पास लेकर जाना है, ये नॉर्मल केस है। लेकिन अगर किसी के ऊपर सिर्फ शक है, एप्रीहेंशन है कि यार ये क्राइम कर सकता है या फिर इसके जाने से सोसाइटी का माहौल खराब हो सकता है, सोशल टेंशन्स पैदा हो सकती हैं, ऐसे में प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ लग जाता है। ऐसे केस में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है, वो यहाँ पर आर्टिकल 22 में ही फर्दर एक्सप्लेन किया गया है। क्या कहा गया है कि जब भी आप किसी को प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत अरेस्ट कर रहे हो या डिटेन कर रहे हो, उसे आपको एज सुन एज पॉसिबल बताना होगा कि उसे क्यों अरेस्ट किया है, एज सुन एज उसे मैजिस्ट्रेट के सामने लेकर जाना होगा। सो, यहाँ पर जो है ना कोई time limit as such specified नहीं कर दी गई कि भाई 24 घंटे के अंदर। But again the question is कि कहाँ पर प्रिवेंटिव डिटेंशन से लिखी हुई बातें हैं, तो वह है आर्टिकल 22 में बताया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person who is not a member of parliament can remain minister only for. अब एक व्यक्ति जो ऑलरेडी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है या member of state legislative assembly नहीं है, पहली बात तो ये कि क्या उसे मंत्री बनाया जा सकता है, तो जवाब है यस, उसे मंत्री, इनफैक्ट उसे चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर बनाया जा सकता है। बट कितने टाइम के लिए, क्या इनडेफिनेट टाइम के लिए बनाएँगे या 5 साल के लिए बनाएँगे, कितने टाइम के लिए, यहाँ पर वही पूछा हुआ है, 1 मंथ, 2 मंथ, 6 मंथ्स या फिर नन ऑफ द अबव। देखिए ऐसे व्यक्ति को 6 महीने मैक्सिमम जो है मंत्री पद दिया जा सकता है। इनफैक्ट चाहे वो प्राइम मिनिस्टर की बात करो या सेंट्रल मिनिस्टर्स की बात करो, सीएम की बात करो या फिर जो सीएम जो स्टेट मिनिस्टर्स हैं उनकी बात करो, 6 months is the maximum time period. आपको विद इन 6 मंथ्स दोबारा इलेक्ट होना होगा, यानी कि विद इन 6 मंथ्स आप मान लो मंत्री बना भी दिए गए, 6 महीने के अंदर अंदर आपको अगर सेंटर में हो तो या तो राज्यसभा का हिस्सा बनना होगा या फिर लोकसभा का हिस्सा बनना होगा। अगर आप स्टेट की बात करें तो लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर जिन स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल है तो लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर काउंसिल का हिस्सा बनना होगा, चुनाव लड़कर जीतकर आना होगा। ये बात कही गई है 75 में स्टेट सेंटर को लेकर ये बात लिखी गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Who among the following is known as the guardian of public purse in India? Guardian of public purse again कौन कहा जाता है? ए कैग यानी controller and auditor general of India, B parliament, C finance commission and D finance minister. कौन है भाई गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। किसे कहा जाता है? कैग यानी कि controller and auditor general of India को। अगेन 148 कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है कैग की और इसमें कई सारी पावर्स इनको दी गई हैं। बेसिकली ऑडिटिंग पावर्स जो हैं वो कैग को मिली हुई हैं। अगेन एक अच्छा रोल प्ले कर सक-, करता है कैग भारत की इकोनॉमी में, इकोनॉमी इन द सेंस की फाइनेंस में, और चेक करता है कि जो भी खर्चे सरकार के द्वारा किए गए हैं वो वाकई में सही एफिशिएंट वे में किए गए हैं, जहां ज़रूरत थी वहीं किए गए हैं, करप्शन तो नहीं हुआ, इस तरह की जो चीज़ें हैं, या इनएफिशिएंसी तो नहीं है, इस तरह की जो सभी तरह की ऑडिट्स हैं वो कैग को, अ, उसकी जिम्मेवारी दी गई है। लेकिन at the same time CAG को क्रिटिसाइज भी किया जाता है। क्यों? क्योंकि कहा जाता है कि जो कैग है उसका जो रोल है वो खर्चा होने के बाद आता है। खर्चा अगर हो गया बाद में कैग जो है वो अपनी रिपोर्ट दे भी देता है, तो वो उतना एफिशिएंट नहीं है अगर खर्चा होने से पहले कैग जो है इंस्पेक्शन करे कि जो प्रपोज्ड हैं बजट में खर्चे क्या वो सही प्रपोज्ड हैं या नहीं। कहते हैं जी वो होना चाहिए था लेकिन ऐसा है नहीं, राइट। सो पोस्टमार्टम कहा जाता है कि कैग करता है। सो ये एक इसका क्रिटिसिज्म भी है। Next is the proclamation of emergency under article 352 must be approved by the both the houses of parliament within dash from the date of the issue of the proclamation. यानी कि प्रोक्लेमेशन अगर मान लीजिए प्रेसिडेंट ने इशू कर भी दी कि भाई 352 के तहत नेशनल इमरजेंसी लगाई जा रही है, अब कितने समय के लिए अंदर अंदर ये प्रोक्लेमेशन को both the houses of parliament को यहाँ पर जो है, अ, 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 पास करना होगा या अप्रूव करना होगा, तो वो आपसे पूछा गया है A 1 month, B 2 month, 3 C month and C 3 month and D 6 months. यहाँ पर क्या बताना है आपको, कितने महीने में पार्लियामेंट को अप्रूव करना होगा उस प्रोक्लेमेशन को। राइट आंसर इज ए, यहाँ पर एक महीने के अंदर अंदर पार्लियामेंट को उसे अप्रूव करना होगा। According to Article 352, every proclamation is required to be laid before each house of the parliament. It will cease to operate after 1 month from the date of its issue, unless in the meantime the, uh, approve, it is approved by the parliament. The proclamation may continue for the period of 6 months unless, uh, revoked by the president. देखिए भाई, पहली बात तो ये कि जब प्रेसिडेंट यहाँ पर प्रोक्लेमेशन इशू कर देते हैं तो एक महीने के अंदर अंदर पार्लियामेंट को उसे, दोनों सदनों को पार्लियामेंट के जो है अप्रूव करना होता है। मैक्सिमम अप्रूव होने के बाद 6 महीने चलती हैं, दोबारा उसे आप अप्रूव कर सकते हैं, यानी कि दोबारा, अ, प्रोक्लेमेशन को कंटिन्यू कर सकते हैं, राइट। बट अगेन, अ, उससे 6 महीने पूरे होने से पहले भी क्या होता है कि प्रेसिडेंट उसे रिवोक करते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये 352 हम किसी दिन डिटेल में पढ़ेंगे, तब और ज़्यादा प्रोविजंस देखेंगे इसके। नेक्स्ट है by which constitution amendment the number of ministers have been limited to 15% of the total numbers of, uh, members of the lower house. देखिए भाई, एक चीज़ को समझ कर चलें, होता क्या है, होता क्या था, होता यह था क्योंकि देखो भाई इंडिया में काफ़ी समय से कोalition गवर्नमेंट्स रही हैं। कोalition गवर्नमेंट्स होने का मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज़ हैं, उनकी जो भी जो जो अलग अलग पार्टीज़ मिलकर सरकार बना रही हैं, सबको, चाहे किसी की दस सीट हो, किसी की पाँच हो, किसी की दो ही हो, सबको खुश करने के चक्कर में जो मंत्रिमंडल बनता था वो बहुत ही बड़ा बन जाता था। इनफैक्ट मंत्रिमंडल में कई बार तो बीस परसेंट तीस परसेंट जो एम एल ए हैं, एम पी हैं, उनको मंत्रिमंडल में शामिल कर दिया जाता था। ऐसे में होता क्या था, ऐसे में इनएफिशिएंसी भी आती थी, सरकार के ऊपर रिसोर्सेज के ऊपर बोझ पड़ता था, अननेसेसरी बोझ पड़ता था। इसे लिमिट किया गया एंड अब लिमिट करके कहा गया कि भाई जितने एमपी या एमएलए हैं, मान लीजिए एमपी इन लोकसभा हैं या जितने एमएलए हैं किसी लेजिस्लेटिव असेंबली में, उसका पंद्रह परसेंट ही मैक्सिमम जो है आप मंत्रिमंडल बना सकते हो। सो, अगर किसी एमएलए हैं किसी लेजिस्लेटिव असेंबली में, लेट्स से हंड्रेड एमएलए हैं, तो उसके पंद्रह परसेंट कितना हो गया जी, सिर्फ पंद्रह मंत्री बनाए जा सकते हैं। दिल्ली में तो खैर ये और भी कम है, दिल्ली में सिर्फ सेवन जो टेन परसेंट है वो यहाँ पर मैक्सिमम मंत्री बनाए जा सकते हैं दिल्ली की अगर हम बात करें, बट बाकी की स्टेट्स में पंद्रह परसेंट का रूल है। सवाल यही है कि कौन सी अमेंडमेंट में ये जो रूल लाया गया, A ninety I mean ninetieth amendment, B ninety first, C ninety second and D ninety third amendment. कौन सी अमेंडमेंट में लाया गया? तो आंसर है बी नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में इस रूल को लाया गया, राइट। सो यहाँ पर सेवेंटी फाइव वन ए यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया। The total number of ministers including the prime minister and the council of minister shall not exceed the fifteen percent of the total number of members of the house of people. यानी कि जो लोकसभा है उसकी जो स्ट्रेंथ है उसके फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा मंत्री नहीं बनाए जा सकते। ये ninety first amendment act of two thousand three में कहा गया। Which of the following establish the dyarchy in India? Again बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिस्ट्री और इवोल्यूशन ऑफ जो Constitution का जो पार्ट रहता है वहां पर इसे आपको पता होना चाहिए था, वहीं से ही निकला है। पहला है जी डायआर्की कब लाई गई भारत में? पहला है option council Indian council act of nineteen zero nine में, बी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन नाइनटीन में, सी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन थर्टी फाइव में एंड डी है none of the above. So इनमें से कौन से एक्ट में लाई गई? तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन नाइनटीन के तहत डायआर्की को एस्टेब्लिश किया गया। अब डायआर्की में क्या कहा गया था? बेसिकली डायआर्की में क्या हुआ था, देखिए भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन नाइनटीन के तहत डायआर्की में हुआ ये था कि जो स्टेट सब्जेक्ट्स थे, यानी कि जो स्टेट्स के सब्जेक्ट हुआ करते थे, उन्हें दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। एग्जीक्यूटिव के पर्पज से दो पार्ट में डिवाइड किया गया। एक ऐसे लिस्ट बनी, बनी एक लिस्ट ऐसी बनी जिसको कौन यहाँ पर हैंडल करता था, मिनिस्टर्स हैंडल करते थे, यानी कि it was handled by रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, यानी कि ये जो एग्जीक्यूटिव थी ये कौन चला रही है, ये जो एग्जीक्यूटिव के जो सब्जेक्ट्स थे इसे कौन हैंडल कर रहा था, मिनिस्टर्स। दूसरी जो लिस्ट थी वहाँ पर जो है केवल और केवल गवर्नर जनरल जो होते थे स्टेट्स के, वही उस लिस्ट को अपने ऑफिशियल्स की मदद से लागू करते थे, यानी कि उस लिस्ट के जो भी सब्जेक्ट्स थे उन्हें कौन लागू करता था, governor general, without being responsible to the legislative assembly of the state. लेकिन ये जो मिनिस्टर्स थे they were responsible to the legislative assembly. So basically क्या हो गया कि ये डायआर्की हो गई, डुअल गवर्नमेंट हो गई, दो लिस्ट बना दी आपने स्टेट लेवल पे ही और उसे दो ग्रुप्स जो हैं लागू कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं सर, कहते हैं जी judicial review of the ninth schedule of the constitution has been made permissible by. अब जुडिशियल रिव्यू जो है, देखिए एक बेसिक स्ट्रक्चर है Constitution का कि भाई judiciary जो है वो बाकी दोनों ब्रांचेस के काम को रिव्यू कर सकती हैं। अब ये जो है कौन से केस में इसे यहाँ पर जो है लागू किया गया या कौन से केस में judicial review of ninth schedule लाया गया। देखिए नाइन्थ स्केड्यूल एक ऐसा स्केड्यूल है जिसे लाया गया था फॉर द पर्पस कि जो भी एक्ट नाइन्थ स्केड्यूल में पुट किए जाएँगे, अगेन अमेंडमेंट फर्स्ट अमेंडमेंट 1950 की जो, जो फर्स्ट अमेंडमेंट थी 1951 वाली, उसमें क्या कहा गया था कि जो भी सब्जेक्ट नाइन्थ स्केड्यूल में पुट कर दिए जाएँगे या जो भी कानून नाइन्थ स्केड्यूल में पुट कर दिए जाएँगे उनकी जुडिशियल रिव्यू नहीं होगी, यानी कि judiciary उन्हें चेक नहीं कर पाएगी। और ये चलता है, चलता है, और कब तक चलता है, जब तक I R Coelho के केस में ये नहीं कह दिया गया कि जुडिशियल रिव्यू के दायरे में वो सब्जेक्ट्स लाए जाएँगे जो कि नाइन्थ स्केड्यूल में पुट किए गए हैं केशवानंद भारती की जजमेंट के बाद। देखिए भाई क्या हुआ था, बेसिकली I R Coelho में ये कहा गया था, 2007 का केस है, उसमें ये क्या कहा गया था कि केशवानंद भारती के जजमेंट के बाद बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन आ चुकी है। बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन में जुडिशियल रिव्यू आता है, यानी कि जिस दिन से केशवानंद भारती की जजमेंट हम लागू कर रहे हैं उसी दिन से जुडिशियल रिव्यू भी लागू हो जाना चाहिए। सो नाइन्थ स्केड्यूल में जो भी कानून पुट किए जा रहे हैं केशवानंद भारती की जजमेंट के बाद, वो अब जुडिशियल रिव्यू के दायरे में आएँगे, ऐसा कहा गया इस जजमेंट में। चलिए आगे बढ़ते हैं। The number of articles and schedules in the original constitution were, कितने Constitution में, हमारे Constitution में ओरिजिनल जो आर्टिकल्स और स्केड्यूल्स से कितने थे? A 395 and 8 schedules, B 394 and 8 schedules, C 396 articles and 10 schedules, and D 395 articles and 7 schedules. So right option is A, जहाँ पर 395 आर्टिकल्स एंड 8 स्केड्यूल्स हुआ करते थे। आज की डेट में क्या है, नंबरिंग वाइज चलते हैं तो 395 आर्टिकल्स हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या हो चुका है, 450 से ज़्यादा आर्टिकल्स हो चुके हैं। स्केड्यूल्स कितने हो चुके हैं? 12 स्केड्यूल्स हो चुके हैं। सो, ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, राइट। सो ये यहाँ पर मैंने लिखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी। The power of Supreme Court of India to decide the disputes between the centre and states falls under which jurisdiction. देखिए भाई, सुप्रीम कोर्ट के पास अलग-अलग ज्यूरिसडिक्शंस हैं, उसमें एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन भी आ जाती है, एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन आ गई, ओरिजिनल आ गई एंड कॉन्स्टिट्यूशनल ज्यूरिसडिक्शन। अगेन कौन सी ज्यूरिसडिक्शन में सुप्रीम कोर्ट की ये जो पावर है कि दो स्टेट्स के बीच में अगर कोई केस है तो वो फॉल करेगा, ये आपसे पूछा गया। सो, वो जो है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में फॉल करेगा। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब यह है कि पहली बार ही जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट के समक्ष पेश होता है। अब अगर ये एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन होता तो इसका मतलब क्या होता कि पहले मामला या तो हाई कोर्ट में जाता है या फिर उससे भी नीचे लोअर कोर्ट्स में जाता है, वहां से फिर अपील होके होकर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पास जाता है। एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन हो गई वो। एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन क्या है कि president of India Supreme Court से किसी भी मुद्दे पर एडवाइज या राय मांग सकते हैं, उसे बोलते हैं advisory jurisdiction. Again Supreme Court के ऊपर ये कंपलसरी नहीं है कि उन्हें एडवाइस देनी ही देनी है प्रेसिडेंट को, वो मना भी कर सकते हैं कि सर हम इसमें एडवाइस नहीं देना चाहते, बट जो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है वो यहाँ पर लागू होगी। और 131 में क्या कहा गया कि कोई भी ऐसा मामला जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट और किसी स्टेट के बीच में है या दो स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में है या एक group of state governments and central government एक साइड पे, दूसरी ग्रुप ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स एक साइड पे, या यूनियन टेरिटरीज एंड स्टेट्स के बीच में है, कोई भी ऐसा मामला जो कि इन सभी के बीच में है वो किस में आ जाएगा, वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट के सामने जाएगा और इसे क्या कहा गया, इसे ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन कहा गया। The Supreme Court, next question देखते हैं। The Supreme Court considered the scope of freedom of speech and expression under article 19(1)(a) for the first time in, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस, अ, यहाँ पर हमसे पूछा गया, क्वेश्चन पूछा गया और कम समय में हम, आई मीन, इतना ज़्यादा नहीं सुनने को मिलता है ये केस, राइट। सो इसमें आपको बताना है कि पहली बार 91 ए में, 19(1)(a जो हमारा Constitution है उसमें पहली बार freedom of speech and expression के ऊपर कब सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर बहस हुई, कब इसके ऊपर चर्चा की गई। सो चार केसेस हैं, A Cross Roads case K A, B जो है वो के ए अब्बास केस, सी है Bandit Queen case and D none of the above. So इसका जो राइट आंसर है वो है Cross Roads case. Basically Cross Roads करके एक मैगजीन हुआ करती थी, इस केस का एक्चुअल जो नाम था वो Romesh Thapar versus state of Madras था, 1950 का ये केस था। रोमेश थापर जो थे वो एक बहुत ही यू नो, एक्टिविस्ट थे, kind of person, activist kind of person थे, जो कि, अ, हमारी एक जो राइटर भी हैं हिस्ट्री की, रोमिला थापर जी, उनके भाई थे। एंड वो जो है कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी की तरफ उनका टिल्ट था।
उनकी ये जो पत्रिका थी क्रॉस रोड्स, उसे यहाँ पर उस समय सरकार ने बैन कर दिया था, right, so state of Madras में। एंड उसी समय में यहाँ पर ये जो पूरा मामला था इसके ऊपर चर्चा होती है, बिकॉज उस समय क्या है ना, आर्टिकल 19(1 ए में freedom of speech and expression दे दिया गया, आर्टिकल 19(2 में क्या है उसके ऊपर ला-, लिमिटेशंस लागू करी गई हैं। अब ये जो आर्टिकल 2 आप पढ़ते हो ये एक्चुअल में ऐसा नहीं था जैसे आपको आज देखने को मिलता है, ये it was different, right. But ये जो क्रॉस रोड्स वाला केस है ये एक काफ़ी सिग्निफिकेंट केस था, बिकॉज इसकी वजह से बाद में इसके इन्फ्लुएंस के अंडर, बाद में जो है इस जजमेंट के इन्फ्लुएंस के अंडर जो है उसमें, अ, हमारे जो Constitution का 19(2 है उसमें भी चेंजेस लाए गए। चलिए नेक्स्ट देख लें, अ, in which of the following cases the Supreme Court held that right to legal aid is a fundamental right. अब देखिए भाई, राइट टू लीगल एड को फंडामेंटल राइट भी कह दिया गया। कौन सा ऐसा केस है आपको बताना है। Sunil Batra, H M H Hoskote case, then Prem Shankar Shukla case and D none of the above. कौन सा केस है आप बताएँ। यहाँ पर इसका एक्चुअल में आंसर है B, M H Hoskote case. Again हम पढ़ लेते हैं क्या कहते हैं। दी स्टेट ऑफ मद्रास के साथ, I mean M H Hoskote versus state of Maharashtra का ये केस है। क्या कहा गया? Legal aid and speedy trial have now been held to be fundamental rights under Article 21 of the Constitution available to all the prisoners. And again please understand one thing कि आर्टिकल 21 जो है ना ये एवर ग्रोइंग आर्टिकल है। सुप्रीम कोर्ट की जब भी स्वीट विल होती है, जब भी उनकी अंडरस्टैंडिंग बनती है सुप्रीम कोर्ट की, वो इसमें जो भी उनको, अ, एक्चुअल में अंडरस्टैंडिंग बनती है कि यार ये चीज़ जो है हमारी लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमारी लिबर्टी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो उसे लाइफ एंड लिबर्टी के इस आर्टिकल में इंक्लूड कर देते हैं। यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि आर्टिकल 21 में कहा गया कि भाई देखो एक प्रिजनर जो है उसे अगर लीगल एड ना मिलने की वजह से उसकी लिबर्टी छीनी जा रही है तो ये आर्टिकल 21 के अगेंस्ट हो गया। उसे लीगल एड मिलनी चाहिए ताकि procedure established by law and due process of law के तहत ही उसकी जो लिबर्टी है उससे छीनी जाए। अगर वो अपने आप को रिप्रेजेंट ही नहीं कर पा रहा तो उसकी लिबर्टी तो फिर ऐसी छिन गई ना, प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड भी नहीं हुआ और ड्यू प्रोसेस भी नहीं हुआ। सो यहाँ पर आर्टिकल 21 के दायरे में लाया गया। आगे क्वेश्चन देखते हैं, reservation of seats for the scheduled caste and scheduled tribes in every panchayat is provided under article dash of the Constitution of India. A 243D, B 274D and 275D and आखिरी है 272D। सो इसका आपको देखिए भाई, इसका आपको यहाँ पे राइट आंसर देना है। हम सब जानते हैं कि पंचायती राज जो है वो एक ही आर्टिकल में, अ, टू एक ही नंबर के साथ सारे आर्टिकल्स उसमें जोड़ दिए गए, नई अमेंडमेंट है, right. So seventy third amendment act के तहत लाया गया इसे। क्या आंसर है इसका? इसका आंसर जो है वो ए है, 243D में ये बात कही गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 243D क्या कहता है कि भाई there shall be seats reserved for S Cs and S Ts in panchayat, और उसी से जुड़ी हुई ये सारी बातें कहते हैं जी। In every panchayat the number and the Number of seats so reserved shall bear as nearly as may be the same proportion to the number uh, total number of seats to be filled by direct elections in that panchayat as the population of scheduled caste. अब यहाँ पर प्रोपोर्शन भी वही होना चाहिए। मान लीजिए टोटल जो है हंड्रेड यहाँ पर हमें सीट्स भरनी है और उस पूरे स्टेट में हंड्रेड पंचायत की सीट्स हैं, मान लो हंड्रेड पंचायत की सीट्स में से थर्टी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो शेड्यूल्ड कास्ट है, तो थर्टी परसेंट पंचायत की जो सीट्स होनी चाहिए वो भी उस स्टेट में जो है शेड्यूल्ड कास्ट के लिए रिजर्व होनी चाहिए, ऐसा कहा गया। आगे सो ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों। अगली क्लास में, अगले सेशन में फिर एक बार मिलेंगे इसी तरह के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ आते हैं, पसंद आते हैं, एंड अगर येस तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एंड नेक्स्ट क्लास के लिए फिर हम मिलते हैं। Till then thank you and have a great day ahead.